नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल MBSpeaks पे आप सब लोगों का स्वागत है। आजकल सबसे बड़ी खबर बनी हुई है shrikant tyagi की, और ये तब से shrikant tyagi social media पे ट्रेंड कर रहे हैं जब से उन्होंने एक महिला को धक्का मारा, उसके साथ बदतमीजी की। महिला को इस तरीके से धक्का मारना भी बहुत गलत बात है, लेकिन क्या वाकई में ही आरोपी shrikant tyagi का गुनाह इतना बड़ा है कि सारी मीडिया उसके पीछे पड़ गई है? क्या इस पूरे प्रकरण में उस महिला की कोई गलती नहीं है? क्या महिला को धक्का देना ही सिर्फ उसका जुर्म है, या बाद में सोसाइटी में गुंडे भेजना अपराध है? ये ऐसे सवाल हैं दोस्तों जो आपके दिमाग में भी आ रहे होंगे और जो भी इसकी इसके बारे में पढ़ सुन रहे हैं उनके दिमाग में ये सवाल आने बहुत जायज़ से हैं। यूपी के नोएडा में महिला से बदसलूकी करने के मामले में shrikant tyagi अब काफ़ी चर्चा में है, जैसा कि मैंने आपको बताया। और अब आप ये ज़रूर जानना चाहेंगे कि shrikant tyagi कौन है, क्यों ये वाकई में ही आ, अपने आप को बीजेपी से जोड़ रहा है। इससे पहले ये जान लेते हैं कि आखिर उस दिन उस दिन जिस दिन महिला के साथ विवाद हुआ था, वो पूरी घटना क्या थी? क्या वाकई में ही पेड़ लगाने को लेकर के पूरा विवाद हुआ था? दरअसल खुद को बीजेपी का नेता बताने वाला त्यागी तीन दिन पहले ही सोसाइटी में अपने ग्राउंड फ्लोर पर बने फ्लैट के सामने पेड़ लगवा रहा था। इसी को लेकर के एक महिला ने ऑब्जेक्शन किया तो वो भड़क गया, गाली गलौज पे उतर आया, दबंगई दिखाई और महिला के साथ धक्का मुक्की की और फिर वो उसको मारने पीटने पे उतारू हो गया। और इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पे जब वायरल हो गया तो पूरा भूकंप आ गया, एक तरह से हड़कंप मच गया। अब दोस्तों सवाल ये भी है कि आखिर महिला पेड़ लगवाने की बात का विरोध क्यों कर रही थी? क्या इसकी वजह से महिला को गाड़ी पार्क करने में बाधा हो रही थी, या फिर इसकी कोई और वजह है? कब से वो इस सोसाइटी में रह रहा है, ये भी एक बड़ा सवाल है। फ्लैट के आसपास क्या उसने एनक्रोचमेंट किया हुआ था और आए दिन फ्लैट के अन्य लोगों से लड़ता रहता था? मैं आपको बता दूं कि सोसाइटीज़ में रहने वाले लोग जो फ्लैट्स में रहते हैं उन लोगों के लिए कुछ खास सेल्फ मेड नियम होते हैं।
लेकिन शायद से त्यागी ने इन सारे नियमों का वायलेशन किया। अपने फ्लैट के आसपास एनक्रोचमेंट किया हुआ था, सोसाइटी का मेंटेनेंस चार्ज नहीं देता था और यही नहीं, अथॉरिटी के नोटिस को भी वो अपने रसूख पर रुकवा देता था। shrikant tyagi के अवैध निर्माण की शिकायत सोसाइटी में रहने वाले लोग पिछले दो हज़ार उन्नीस से कर रहे थे, यानी कि आज की बात नहीं है, करीब तीन चार साल से लोग उससे परेशान थे, लेकिन वो अपने रसूख के चलते कोई कार्रवाई होने ही नहीं देता था। shrikant tyagi noida के भंगेल का रहने वाला है। आपको बताना ज़रूरी है कि वो करता क्या है, कहाँ का रहने वाला है, तो मैं आपको बता रही हूँ कि वो नोएडा के भंगेल का रहने वाला है। दरअसल भंगेल में नोएडा अथॉरिटी ने काफ़ी सारी ज़मीनों को अधिग्रहित किया था, जिसमें shrikant tyagi के परिवार की भी करोड़ों रुपए की बेशकीमती ज़मीन थी। shrikant tyagi और उसके परिवार को करोड़ों रुपए का मुआवजा मिला अथॉरिटी की ओर से, और इस पैसे के बल पे shrikant tyagi बड़ी बड़ी गाड़ियां खरीद रहा था, पूरी मौज मस्ती कर रहा था। अब यहाँ ये भी सवाल है कि उसके परिवार के पास इतनी ज़मीन थी क्या? मैं ये बात अंडरलाइन करके इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जिस समय नोएडा में आ, लोगों की ज़मीनें अधिग्रहित की गई थी, लोगों ने अपनी ज़मीन का तो मुआवजा लिया ही, साथ में अपने पड़ोसियों की ज़मीन का भी मुआवजा ले लिया था। खैर, इस मामले में देखते हैं कि क्या हुआ आगे। shrikant tyagi का उत्तराखंड में बहुत बड़ा कारोबार है, पड़ोसी राज्य में उसके आधा दर्जन से ज़्यादा फ्लैट है। shrikant tyagi ने ऋषिकेश और हरिद्वार में ज़मीन खरीद रखी है और हाल ही में त्यागी ने सी एन जी पाइप बिछाने का भी ठेका हासिल किया है। shrikant tyagi के पास ठेके पट्टे के काम उत्तराखंड में काफ़ी बड़ी मात्रा में है। अब इतने सारे काम वो कर रहा है तो ये भी सवाल बनता है कि आखिर वो कौन अफसर है जो उसका इतना उसे इतना सपोर्ट कर रहा है और इसके बदले वो किस तरीके से नेताओं की लाइजनिंग कर रहा था। बहुत सारे सवाल हैं दोस्तों। जिस वक्त shrikant tyagi अपने गांव बघेल में रहा करता था, तब उसके घर के बाहर बाकायदा पुलिस लगी रहती थी, बूम बैरियर लगाए जाते थे, उसके घर के अंदर जाने के लिए बाकायदा मेटल डिटेक्टर रहता था। आ, कोई भी उसके अंदर जाने वाला, उसके घर में एंट्री लेने वाला मेटल डिटेक्टर से होकर के गुजरता था। श्रीकांत के इलाके में प्रवेश करने से पहले तलाशी देना ज़रूरी होता था, तब उसके घर में एंट्री मिलती थी। इतना ही नहीं, shrikant tyagi के घर में स्निफर डॉग्स भी लगाए हुए थे, एस्कॉर्ट करने वाली जीप लगी रहती थी। जब वो घर से बाहर निकलता तो उसके पीछे एस्कॉर्ट गाड़ियाँ चलती थी। नोएडा पुलिस ने एस्कॉर्ट की दो गाड़ियाँ फिलहाल बरामद की हैं, बाकी दो जीप की तलाशी की जा रही है।
अब एक सवाल और उठता है यहाँ पर कि क्या उसके सीनियर पुलिस अधिकारियों से भी लिंक थे, जिस वजह से उसे एस्कॉर्ट की सुविधा मिल रही थी। उत्तर प्रदेश पुलिस के जवान भी श्रीकांत की सुरक्षा में लगाए हुए थे। इसके अलावा एक दर्जन बाउंसर भी उसके साथ चलते थे। श्रीकांत ने तीन साल में अपने गांव मगेल को तीन साल पहले ही अपने गांव मगेल को छोड़ दिया था और वो सेक्टर चौवन में रहने लगा था और ओमेक्स ग्राउंड सोसाइटी में रहने लगा था। वहाँ पर अपनी दादागिरी चलाता था। कुछ वीडियो भी है जो उसकी दादागिरी को दर्शाते हैं। दरअसल नोएडा अथॉरिटी में shrikant tyagi का सिक्का चलता था, यूँ कह लीजिए। और shrikant tyagi ने कॉमन एरिया में एक दीवार खड़ी की हुई थी, बेसमेंट में अवैध निर्माण किया हुआ था। और नोएडा की shrikant tyagi का लखनऊ में भी बहुत बड़ा एक कांड हो चुका है। पत्नी की गैर मौजूदगी में उसने अपनी एक महिला मित्र को बुलाया और संजोग कहिए कि उसकी पत्नी भी उस समय फ्लैट पे आ गई। ये गोमती नगर के उसके फ्लैट की बात है। इसके बाद उसकी महिला मित्र और पत्नी में ज़बरदस्त मारपीट हुई। ये फरवरी दो हज़ार बीस की बात है। और shrikant tyagi की पत्नी ने गोमती नगर थाने में इसकी शिकायत दर्ज कराई थी और ये भी कहा था कि उसकी पंद्रह दुकानें हैं। बहुत सारे और भी, भी आ, आ, मामले हैं उसके खिलाफ। यू पी के नोएडा में महिला से बदसलूकी करने के मामले के आरोपी shrikant tyagi के खिलाफ पहले भी ढेरों ऐसे मामले हैं। एक केस श्रीकांत की पत्नी ने दर्ज कराया, जैसे कि मैंने आपको बताया, और श्रीकांत पर अब तक पांच केस दर्ज हो चुके हैं। दो केस महिला से बदसलूकी के बाद दर्ज किए हैं। त्यागी पर नोएडा के अलग अलग पुलिस स्टेशन में अलग अलग एफ I R दर्ज है। सेक्टर उनतालीस में पुलिस स्टेशन में तीन सौ आठ का केस दर्ज है उसके खिलाफ। इसके अलावा उस पर धारा तीन सौ सात का भी केस दर्ज है। ये केस श्रीकांत की पत्नी ने उसके खिलाफ दर्ज कराया था। श्रीकांत पर एक और एफ I R Noida में दर्ज है। इसके अलावा हाल ही में जो वारदात हुई है, जिसके बाद वो बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है, उसके बाद भी दो एफ I R दर्ज की गई हैं। कुल मिला के अभी तक उसके खिलाफ पांच एफ I R दर्ज हो चुकी है। अब आती हूँ मैं जो मैंने शुरुआत में आपसे कहा था कि ये मामला मीडिया में आने के बाद पुलिस का सिर दर्द बना है। shrikant tyagi की अफसरों से लेकर के नेताओं तक सेटिंग है, इसलिए पुलिस ने शुरुआत में श्रीकांत पे हाथ नहीं डाला। नेता और अफसर के डर के मारे फिलहाल आरोपी की मदद नहीं कर रहे थे पुलिस वाले। आ, डर के मारे जो है आ, कोई आगे नहीं आ रहा था। हालांकि महिला को इस तरह से धक्का मारना बिल्कुल गलत है और इसी वजह से अब ये सारे जो केस खुल रहे हैं उस छोटी सी वजह के कारण ये सब केस खुले हैं। अगर उस दिन ये घटना नहीं होती तो शायद शायद आज की तारीख में shrikant tyagi इतना फेमस नहीं होता। वो कहते हैं ना, कई बार बहुत बड़ी बड़ी गलतियां करके इंसान बच जाता है, लेकिन एक कोई छोटा सा किसी को धक्का मार देना उसमें उसकी आ, लग जाती है अच्छा से। और अब सबसे बड़ी बात यह है कि वो अपने आप को बीजेपी का नेता कह रहा है। और वैसे भी जो उसके ठाट बाट थे, पुलिस वाले पांच आगे पांच पीछे, और स्कॉट चलते थे, उसके पास बाउंसर थे, तो ये तो सब <clears throat> उसके ठाट बाट थे, ये सब किसी आम आदमी के नहीं होते हैं। वो इतना वी आई पी भी नहीं था। तो ये ऐसे व्यक्ति के होते हैं जिसने आ, किसी का कुछ बिगाड़ा हो, जिसे ये डर हो कि मुझे कोई मार जाएगा, और फिर वही बात आती है कि उसका गुंडा रास्ता जो वो चला रहा था। अब देखिए इस मामले में आगे क्या होता है, मैं सारे अपडेट आपको देती रहूँगी। फिलहाल इतना ही दोस्तों, आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।